अगर कोई ये कहता है कि सीए फाइनल आईडीटी के न्यू सिलेबस के अंदर कोई चेंज नहीं आया है तो ये आधा सच है। आधा सच कैसे है? देखिए, जो चेंजेस ऊपर ऊपर से दिखाई दे रहा है वो ये कि भाई एक चैप्टर कस्टम से हट गया है और जीएसटी के अंदर एक नन्ना मुन्ना सा चैप्टर एथिक्स ऑन जीएसटी ये ऐड हो गया है। अगर बात सिर्फ यहां तक की ही हो तो मैं भी बोल दूं भाई कि चलो कोई चेंज नहीं आया है, क्योंकि जो सिलेबस में से कट गया उसका करना क्या है, और जो ऐड हो गया है तो वो भी नन्ना मुन्ना सा छुटकू सा चैप्टर आया है जिसे खेलते कूदते हुए कवर कर लेते हैं। लेकिन बात यहां तक की नहीं है। चेंज जो यहां पर आया है वो मेजर चेंज है, जो या तो दिख नहीं रहा है या लोग दिखाना नहीं चाह रहे हैं। मैं आपको बताता हूं चेंज दरअसल आया क्या है। अगर हम सिलेबस को खोलकर देखते हैं तो यहां से सिलेबस की शुरुआत अपनी ये हो जाती है, और चलो ठीक है ठीक है, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, लेकिन यहां पर आकर एक स्पेशल नोट हमें देखने के लिए मिलता है। इस नोट में यह लिखा हुआ है, while covering the above laws, students should familiarize themselves with the ethical consideration and information technology aspects. बोले तो जीएसटी पोर्टल, मैं मानता हूं कि इससे जो बुक्स का कंटेंट है, जो टेक्स्ट है, उसमें कोई बदलाव नहीं आ रहा, लेकिन पढ़ाने के स्टाइल में जरूर जरूर बदलाव करना पड़ेगा। आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो जीएसटी पोर्टल पर एक तरह से बेस्ड होगा। एग्जामिनर ये अज्यूम करके बैठेगा कि आपको जीएसटी पोर्टल की नॉलेज है, प्रैक्टिकल ज्ञान आपको है। तो यह तो एक बड़ा परिवर्तन है। और मजे की बात यह है, मतलब इस बात को लेकर हमें बड़ी खुशी मिलती है कि जब आपका जो शौक होता है वो प्रोफेशन बन जाए तो कहने क्या। अप्रैल 2020 से जीएसटी पोर्टल का भरपूर इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पर e-way bill chapter, e-way bill जैसे छोटे चैप्टर पर ही एक घंटे का समय लगा रखा है हमने जीएसटी पोर्टल पर। क्या होता है, कैसे बनता है, चाहे रजिस्ट्रेशन हो, रिटर्न हो, ये हो, ई कैश लेजर ट्रांसफर करना, ए टू बी टू, सारे के सारे अपने कवर कर रखे हैं। आईटीसी के फॉर्म्स वगैरह जितने भी हैं सबका सब। यहां थ्योरी होती है, इधर उसका प्रैक्टिकल पोर्टल से लिंक होता है। आपको लग रहा होगा साहब ये जीएसटी पोर्टल से तो समय ज्यादा लगता होगा, बिल्कुल भी नहीं, समय कम लगता है। क्योंकि जब थ्योरी के साथ जीएसटी पोर्टल से लिंक किया जाता है ना, तो बातें ज्यादा अच्छे से समझ में आती हैं, कॉन्सेप्ट एक बार में क्लियर होता है। अब तक मैं यही कहता रहा कि भैया जीएसटी पोर्टल जरूर करना, जरूर करना, एक अच्छे सीए बन के जाओगे। अब तो मैंडेट कर दिया, बात ही खत्म कर दी भाई साहब, तो करना ही पड़ेगा आपको।
तो इस लाइन को इग्नोर नहीं कर सकते आप किसी भी कीमत पर। ये लाइन बड़े काम की लाइन है और मैंने अपने BATCHES के अंदर भर भर के इसको पढ़ाया जीएसटी पोर्टल को। अब और इसको ज्यादा मैं करके दूंगा आप लोगों के लिए, क्योंकि पेपर की टोन चेंज हो जाएगी। अब जरा गौर से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूं और उसका मीनिंग आप बताइएगा कि इंस्टीट्यूट चाहती क्या है। तीन चेंजेस हैं आपके। एक तो जीएसटी के ऊपर जो अपने एथिक्स हैं उनकी बात कर रहे हैं कि भैया ये आपका चैप्टर बढ़ गया है। एक वो कह रहे हैं कि आपको जीएसटी पोर्टल, और सिर्फ जीएसटी में क्यों, चाहे इनकम टैक्स हो चाहे कंपनीज लॉ, सब में उन्होंने बोला है कि आपको प्रैक्टिकली पोर्टल से बातें पता होनी चाहिए। जीएसटी पोर्टल का आपको ज्ञान हो, एथिक्स आपको पता होने चाहिए, और जो केस स्टडी वो पहले भी पूछा करते थे हालांकि, लेकिन अब उनकी डेंसिटी और बढ़ा दी है। हाई डेंसिटी की केस स्टडी उन्होंने आपके लिए यहां पर दे दी है। इन तीनों बातों को इकट्ठा करके देखें तो मुझे वन वर्ड में बताइए आखिर वो चाहते क्या हैं। आपको जीएसटी के एथिक्स पता होने चाहिए, प्रोफेशनल एथिक्स क्या है, जीएसटी पोर्टल का पूरा ज्ञान और प्रैक्टिकल लाइफ के स्टडी। यानी कि सीए बनने के बाद एक दो साल के भीतर जो एक नया चार्टर्ड अकाउंटेंट चीजों को सीखता है, इंस्टीट्यूट और सरकार ये चाहती है कि आप जब सीए बन के निकले तो उसके इक्विवेलेंट बन के निकले, एक कंप्लीट प्रोफेशनल बन के आपको निकलना है। आपने चैप्टर पढ़ लिया, ये आपको नहीं आता तो ऐसी की तैसी कर लिया, क्या क्या सीख लिया आपने? सोचो जरा, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट और भाई साहब उसे थ्योरी पूरी आती पर पोर्टल का आज तक देखा ही नहीं चल क्या रहा भाई साहब, उसे पता ही नहीं कि भाई आईटीसी 0 1 2 3 4 कैसे फाइल होते हैं, क्यों फाइल होते हैं, कहां का क्या रिस्ट्रिक्शंस आती हैं, क्या पॉसिबिलिटीज होती हैं, क्या ग्लिच है पोर्टल के ऊपर, पता ही नहीं। तो कैसा सीए होगा वो, सोचिए जरा। मैं आपके लिए बैच लेकर आया हूं यहां पर आकर, ये देखिए यहां पर आकर ये हमारा न्यू सिलेबस पर बेस्ड जो BATCHES हैं वो कुछ इस तरह से हैं। बैच वन स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई से और ये फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को कंप्लीट हो जाएगा। ऑल डे क्लासेस, सातों दिन क्लास होंगे इसके अंदर। समय होगा 5:30 टू 8:45 पीएम शाम को, और ये अवेलेबल है live plus recorded, GD, PD और मोबाइल, और ये यहां आपका स्पेशल क्वेरी सेशन इसमें रखा जाएगा। ठीक, उसके बाद बैच टू आएगा आपका। जैसे ही ये कंप्लीट होता है फोर्टीन सितंबर को, उसके तुरंत बाद आपका एक और बैच आएगा फिफ्टींथ ऑफ सितंबर को, और ये आपका फिफ्टींथ ऑफ नवंबर तक चला जाएगा। शाम की टाइमिंग वही रहेगी और ये पूरा का पूरा आपका हंड्रेड परसेंट लाइव होगा। जीडी, पीडी और मोबाइल में भी आपको ये अवेलेबल करवा दिया जाएगा। स्पेशल क्वेरी सेशन यहां पर भी अपने रखे जाएंगे। ठीक है जी। उसके बाद में और NEW SCHEME है, हालांकि वो मैंने बता दिया, strongly focused on GST portal है और यहां पर जो केस स्टडीज बनाई गई हैं शानदार वाली वो हैं, और मैं आपको विद इन टू डेज वो केस स्टडीज का भी सैंपल दूंगा कि किस तरह की केस स्टडीज बनेंगी। इवन मैंने बना रखी है, चार पेजेस की केस स्टडी मेरी पहली बन चुकी है, मैं आपको सैंपल के तौर पर दिखाऊंगा कि आखिर वो आपसे चाहते क्या हैं, ठीक। और पांच ऐसे फीचर्स हैं हमारे पास में जो कहीं और आपको नहीं मिलने वाले हैं। नंबर एक, जीएसटी पोर्टल का इस्तेमाल जो कहीं और आपको नहीं मिलने वाला है। दूसरा है प्रैक्टिकल एंड लाइव डेमोज होंगे आपके। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, जी हां, आपको अपने क्वेश्चन का आंसर लिखना कैसे वो मैं आपको सिखा रहा हूंगा, लिख लिख कर दिखा रहा हूंगा। यूट्यूब पर मेरे आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस पड़े हुए हैं जहां पर मैं पूरी प्रेजेंटेशन के साथ आपको सिखाता हूं कि आपको ऐसे लिखना है। हर चैप्टर के टेस्ट आपके होते हैं और जैसे जैसे चैप्टर होते चले जाते हैं आपके टेस्ट आपके ड्राइव पर अपडेट होते चले जाते हैं। आप अपनी इच्छा के हिसाब से जब चाहे तब टेस्ट दें, उसको सबमिट करें, सेवन डेज के भीतर भीतर आपकी कॉपी आपको चेक होकर मिल जाती है। और हम आईआरएस ऑफिसर को भी ट्रेन करते हैं, तो इसके चलते हुए जब भी आपकी क्लास में माहौल बनता है सर्च का, सीजर का, रेड का, शो कॉज नोटिस का, तो हम आईआरएस ऑफिसर को आपकी क्लास का हिस्सा बना देते हैं और वैसे करके बात चलती है। जिनका एग्जाम नवंबर 2003 में है उनके लिए अभी हमारे पास में दो BATCHES हैं, एक रेगुलर 150 आवर्स का और एक अपना रेगुलर 2.0 100 आवर्स का। ये अभी बैच चल रहा है 100 आवर वाला, ठीक है। अच्छा जी, लाइव चल रहा है ये वाला बैच। और ये जो आपने दोनों BATCHES हैं ये 150 घंटे, प्योरली तीन घंटे की क्लास होगी, 50 लेक्चर होंगे, टनाटन तरीके से आपका सिलेबस होगा और इसमें 50 लेक्चर में हम कर पाते हैं शानदार तरीके से विद क्वेश्चन आंसर। और उसके पीछे कारण सिर्फ यही है कि जीएसटी पोर्टल का इस्तेमाल। तो अब आपको कमर कस लेनी है और बिल्कुल प्रोफेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट एक शानदार वाला बन के जाना है, जिससे कि जब आप सीए की डिग्री आपके हाथ में हो तो आपको सब कुछ पता हो, प्रैक्टिकल केस स्टडीज को हैंडल आपको करना आता हो, आपको जीएसटी पोर्टल का संपूर्ण ज्ञान हो एंड बाकी सब। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. Radha Rani की कृपा आपके ऊपर यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ राधे राधे।